Hello friends, welcome to Sankalp Education knowledge based series video. दोस्तों I am NIIKHILL और एक बार फिर से आप सबका मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आज एक खास वीडियो में, जिसमें एक अच्छे टॉपिक के बारे में हम बात करेंगे और उससे रिलेटेड सारी जानकारी लेंगे। दोस्तों आज जो टॉपिक मैंने चुना है आपके इस वीडियो के लिए, ये टॉपिक बैंकिंग की एग्जाम देने वाले जितने भी एस्पिरेंट्स हैं उन सबको बिल्कुल मिस नहीं करना चाहिए। अगर आप बैंक की IBPS PO की एग्जाम दे रहे हो, या अगर आप आरआरबी की कोई एग्जाम दे रहे हो, अगर आप एएफओ की एग्जाम दे रहे हो, या फिर अगर आप आरबीआई की ही कोई एग्जाम क्यों ना दे रहे हो, आप सबको पता है कि बीबीबी यानी Bank Board Bureau, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते ही हैं। इससे पहले कई बार ऐसा हो चुका है कि बैंक्स बोर्ड ब्यूरो से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं, यहां तक कि ग्रुप डिस्कशन का पार्ट ये ओकेशनली रहा है और इसके साथ ही साथ इंटरव्यू में भी इससे रिलेटेड जानकारियां आती हैं। तो न्यूज अपडेट्स भी इसके ऊपर काफी बनती हैं। बच्चों में हमेशा एक कंफ्यूजन रहता है कि एग्जैक्टली ये है क्या, तो मैंने सोचा कि आज आपके लिए एक वीडियो बना लिया जाए जिसके माध्यम से आपको मैं क्लियरली ये बता सकूं कि ये बैंक्स बोर्ड ब्यूरो दरअसल होता क्या है। मैं ऐसी सीरीज आपके लिए एक बनाने जा रहा हूं जिसमें इस तरह के जटिल टॉपिक्स जो कि अक्सर हम पढ़ते समझते हैं लेकिन जिसके बारे में हम पूरी जानकारी नहीं रखते हैं, उनकी डिटेल्स मैं बताता चलूंगा। तो अगर आप इस तरह के वीडियोस और आगे देखना चाहते हैं तो जरूर कमेंट्स थ्रेड में मुझे रेकमेंड करिएगा। तो दोस्तों चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की और जानते हैं समझते हैं कि ये बैंक्स बोर्ड ब्यूरो यानी बीबीबी या ट्रिपल बी दरअसल होता क्या है। देखिए, हम सबको पता है कि भारत में 1969 नाइनटीन्थ ऑफ जुलाई को इंदिरा गांधी जब प्राइम मिनिस्टर थी तो उनके नेतृत्व में बैंकों का नेशनलाइजेशन किया गया। 14 बैंक्स को नेशनलाइज किया गया था, लेकिन क्योंकि उससे पहले का दौर एक ऐसा दौर था जहां पर हमारे देश में बड़ी बैंक के तौर पे केवल एक ही बैंक थी और वो थी State Bank of India. State Bank of India की ही जिम्मेदारी हुआ करती थी कि रूरल सेक्टर में लोगों का ख्याल रखे। फूड क्राइसिस देश में बहुत ज्यादा थे तो जिसके लिए लोगों को क्रेडिट चाहिए था ताकि वो अनाज ग्रो कर सके, स्पेशली फार्मर्स को। तो लोगों तक क्रेडिट पहुंचाने का काम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का होता था। लेकिन समय के साथ साथ सिर्फ एक बैंक के भरोसे इतना पूरा देश नहीं चल सकता, ये साफ नजर आने लगा था। और जितनी जल्दी हम बॉटम ऑफ पिरामिड यानी गरीबों का भला नहीं करेंगे, उतनी ही इस इकोनॉमी में और ज्यादा परेशानियां बढ़ती चले जाएंगी, ये भी जाहिर सी बात थी। इसलिए नाइनटीन्थ ऑफ जुलाई 1969 को इंदिरा गांधी ने 14 बैंकों का नेशनलाइजेशन किया। नेशनलाइजेशन एक कमाल का डिसीजन था, जिसके बाद एक गरीब इंसान को बैंक का हक मिलने लगा। गरीब इंसान को ऐसा लगने लगा कि जैसे इंदिरा गांधी ने उनको एक बहुत बड़ा हक दिलवाया है। और धीरे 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 अर्थव्यवस्था, स्पेशली फूड ग्रेन क्राइसिस जो थे वो धीरे धीरे कम होने लगे। यहां तक कि भारत ने बफर स्टॉक भी मेंटेन करना शुरू कर दिया। समय आगे बढ़ा, 1975 को ये बैंकों के नेशनलाइजेशन के ठीक छह साल के बाद 2 अक्टूबर 1975 को एक और बड़ा निर्णय लिया गया और हमारे देश में ग्रामीण बैंक्स की भी शुरुआत की गई। आज इसे हम सिलेबस में आरआरबी के नाम से जानते हैं, रीजनल रूरल बैंक्स। उसके बाद 1982 आते आते एक और बहुत बड़ा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन इस देश में स्थापित किया गया, आप जानते हैं जिसे नाबार्ड कहते हैं, National Bank of Agriculture and Rural Development. इस तरीके से सारी चीजें आगे बढ़ती चली गई। सरकार ने हर चीज का नियंत्रण अपने हाथ में रखा और जितना हो सके उतना गरीबों तक पहुंचने की पूरी कोशिश की, क्रेडिट और फाइनेंस को लोअर लेवल तक ले जाने की पूरी कोशिश की गई। समय आगे बढ़ा, 50 साल का एक स्वर्णिम दौर कंप्लीट हुआ और 1969 में जो नेशनलाइजेशन शुरू हुआ था वो 2019 में अपने गोल्डन जुबली पे आ चुका था। लेकिन इन 50 सालों में हमने इस बात को भी अच्छे से रियलाइज किया कि बैंकों ने देश की हालत तो सुधारने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई, लेकिन खुद बैंकों की हालत, सरकारी बैंकों की हालत काफी हद तक खराब हो चुकी थी। इसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह थी दोस्तों। दरअसल भारत में सरकारी बैंकों को जितना भी लोन देना पड़ता है उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा रूरल सेक्टर में जाता है, जिसमें आपको ऐसे अलग-अलग क्षेत्रों में लोन वितरण करना होता है जिसे हम अनसिक्योर्ड लोन्स, यानी ऐसे लोन्स जिसमें गारंटी के तौर पे कुछ भी रखा नहीं जाता, वैसे लोन्स होते हैं। नतीजा ये होता है कि अगर मान लेते हैं कि ये लोन टाइम पे रिकवर नहीं हुए तो बैंक्स के लिए मतलब साफ है कि एक बहुत बड़ा लॉस होने वाला है। इसे हम बैंकिंग की भाषा में एनपीए यानी नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स ऐसा कहते हैं। जिस बात का डर था वही हुआ। 1969 में बैंकिंग का नेशनलाइजेशन का दौर तो शुरू हो गया, उसके बाद ग्रामीण बैंक भी नेशनलाइज होते चले गए, लेकिन सारे के सारे बैंकों ने अपने लॉस रिपोर्ट करना शुरू कर दिया, क्योंकि ऑब्वियसली जितने लोन बांटे जा रहे थे वो लोन की रिकवरी ईएमआई के साथ उतनी अच्छी नहीं हो रही थी। समय आगे बढ़ता चला गया, बैंक्स को कमर्शियल होना पड़ा, बहुत सारी अलग-अलग सेवाएं शुरू करके बैंक्स ने अपना प्रॉफिट बनाने की कोशिश की, लेकिन तब भी एनपीए कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था। धीरे धीरे ये बात समझ में आ गई कि एनपीए कितना बड़ा पहाड़ बन चुका है, जो कि ऑब्वियसली हमारे जीडीपी का कुछ प्रतिशत हो चुका है। ये इतना बड़ा कंट्रीब्यूशन था एनपीए का, और बैंक्स की हालत दिन ब दिन खराब ही होती जा रही है। अब ऐसे हालात में इस बात को समझना बहुत जरूरी था कि बैंक्स की एफिशिएंसी आखिर बढ़ाई कैसे जाए, बैंक्स को इस मुसीबत से कैसे निकाला जाए।
इसके लिए पीजे नायक कमेटी का गठन किया गया था। ये पीजे नायक साहब जो हैं ये वही है जो एक जमाने में एक्सिस बैंक के चेयरमैन हुआ करते थे। पीजे नायक साहब की अध्यक्षता में एक कमेटी बैठी, सरकार ने एक कमेटी का आयोजन किया था। कमेटी की एक रिपोर्ट आई और इस रिपोर्ट ने सरकार को यह सलाह दी कि क्यों ना बैंक्स बोर्ड ब्यूरो नाम का एक ब्यूरो बनाया जाए जो कि बैंक्स के बोर्ड ऑफ मेंबर्स की नियुक्ति करेगा और साथ ही साथ सरकारी बैंकों को सलाह भी देगा। I repeat, एक ऐसा बोर्ड बनाया जाए जो कि बोर्ड ऑफ मेंबर्स, बैंक के जो सर्वोच्च अधिकारी पद के लोग होते हैं, उनकी नियुक्ति करने में सरकार की मदद करेगा और साथ ही साथ बैंकों को सलाह भी देगा। सरकार ने इसकी मंजूरी दे दी और पीजे नायक कमेटी के रिकमेंडेशंस पर बैंक्स बोर्ड ब्यूरो की स्थापना 2016 में हुई। अगर मैं पर्टिकुलर तारीख बताऊं तो 23 मार्च 2016 को इसकी स्थापना हुई और बैंक्स बोर्ड ब्यूरो ने अपना ऑपरेशन 1 अप्रैल 2016 से शुरू किया। विनोद राय साहब इसके पहले चेयरमैन बने और धीरे-धीरे इन्होंने अपना काम शुरू किया। तो अगर आपको कभी किसी ने एग्जाम में पूछा कि ये बैंक्स बोर्ड ब्यूरो दरअसल क्या है, तो आप एक लाइन में ये कह सकते हैं ये एक स्वायत्त बॉडी, बॉडी है जो कि भारत सरकार द्वारा पूरी तरह से निर्देशित होती है। It is an autonomous body of government of India, right. अब इसके अपने कुछ, अ, फंक्शंस भी हैं। इनके फंक्शंस में कई सारे फंक्शंस हैं। मैं आपको कुछ प्राइमरी फंक्शंस बता देता हूं जो आपको हमेशा एग्जाम में काम आएंगे। पहला फंक्शन, इनका काम होता है कि भारत के जितने भी सरकारी बैंक हैं उन सब के लिए बोर्ड ऑफ मेंबर्स की नियुक्ति करना। दूसरा, जितने भी सरकारी इंश्योरेंस कंपनीज है, सरकारी इंश्योरेंस कंपनीज जैसे एनआईएसीएल हो गई, जैसे एनआईसीएल हो गई, जैसे एलआईसी हो गई, जैसे कि ओआईआईसीएल हो गई, यूआईसीएल हो गई, इस तरह की कंपनियों के लिए बोर्ड ऑफ मेंबर्स की नियुक्ति करना। इतना ही नहीं, इनका एक और काम होता है कि भारत में जितने भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, वित्तीय संस्थाएं हैं, उनके लिए भी बोर्ड ऑफ मेंबर्स का चयन करना। मैं आपको कुछ, अ, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के नाम बताता हूं, जैसे कि SIDBI, small industries and development bank of India, जैसे कि एनएचबी, नेशनल हाउसिंग बैंक, जैसे कि NABARD, national bank of agriculture and rural development, जैसे कि एग्जीम एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक। तो इस तरह के जो बैंक्स हैं इनके लिए भी बोर्ड ऑफ मेंबर्स को चुनना। तो ओवरऑल बीबीबी जो है, बैंक्स बोर्ड ब्यूरो, इसका काम है सरकारी बैंकों के लिए, इंश्योरेंस कंपनीज के लिए, और तीसरा भारत के फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के लिए बोर्ड ऑफ मेंबर्स का चयन करना। तो क्या बैंक बोर्ड ब्यूरो चयन करके अंतिम फैसला ले सकती है? जवाब है नो, ऐसा नहीं होता। बैंक बोर्ड ब्यूरो रेकमेंड करती है भारत सरकार को कि ये हमने लिस्ट बनाई है बोर्ड ऑफ गवर्नर्स और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में बैंकों के चेयरमैन, बैंकों के होल टाइम डायरेक्टर पे इन लोगों को आप चाहो तो आ, इनको रिक्रूट कर सकते हो, इनको आप अपॉइंटमेंट लेटर दे सकते हो। ऐसा बीबीबी रेकमेंड करती है भारत सरकार को, फिर भारत सरकार अपना फैसला उसके ऊपर ले सकती है। तो सबसे पहला फंक्शन आपको क्लियर हो गया कि बैंक बोर्ड ब्यूरो जो है बोर्ड ऑफ मेंबर्स चुनती है। इसके अलावा बैंक बोर्ड ब्यूरो का एक और काम होता है कि हर सरकारी बैंक का जो होल टाइम डायरेक्टर होगा, फुल टाइम डायरेक्टर, और साथ ही साथ सीईओ एमडी, आपने अक्सर ये क्वेश्चंस तो देखे ही होंगे, मैनेजिंग डायरेक्टर और चेयरमैन जो है बैंक का, उसकी नियुक्ति करना भी बैंक बोर्ड ब्यूरो का काम है। तो बैंक बोर्ड ब्यूरो उनके लिए भी रिकमेंडेशन भारत सरकार को देता है। इसके अलावा <clears throat> किसी भी चुने गए ऑफिसर की, कोई भी होल टाइम डायरेक्टर हो, मैनेजर हो या फिर कोई भी बोर्ड ऑफ मेंबर का पार्ट हो, उसका अपॉइंटमेंट, यहां तक कि उसका रेजिग्नेशन, उसका सस्पेंशन, उसका टर्मिनेशन या फिर अगर उसकी नौकरी एक्सटेंड की जा रही है, इन सारी चीजों की सलाह देना भारत सरकार को ये बीबीबी का काम होता है। एक और फंक्शन है बीबीबी का, वो ये कि वो भारत सरकार के हायरार्कियल स्ट्रक्चर को बैंकों के लिए, इंश्योरेंस कंपनीज के लिए तैयार करता है कि हायरार्कियल स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए। भारत सरकार चाहे तो इन रिकमेंडेशंस को अपनाकर उस हिसाब से आगे बढ़ सकती है। इनफैक्ट जितने भी अलग-अलग एम्प्लॉइज हैं, बोर्ड ऑफ मेंबर्स हैं, उनका जो परफॉर्मेंस है उसका डेटाबेस तैयार करना और बैंक का पूरा का पूरा डेटाबेस तैयार करना परफॉर्मेंस का, ये भी बैंक्स बोर्ड ब्यूरो का काम होता है। Last but not the least, ये भी है कि जितने भी अलग-अलग बैंक हैं जिनके पास एनपीए जमा हो रखा है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स यानी बैड लोन्स, तो बैड लोन्स वाली परिस्थिति से कैसे बाहर निकला जाए, ये सुझाव देना भी बैंक बोर्ड ब्यूरो का एक बहुत बड़ा काम है, राइट। तो अगर किसी बैंक को कैपिटल गेन करना होगा, अगर किसी बैंक को कैपिटल रेज करना होगा, अपना एनपीए कम करना होगा, तो बैंक बोर्ड ब्यूरो की सलाह पे बैंक चाहे तो काम कर सकता है, राइट। अब आते हैं कि बैंक बोर्ड ब्यूरो के जो मेंबर्स होते हैं दरअसल ये कौन होते हैं और कितने होते हैं। तो देखिए, बैंक बोर्ड ब्यूरो का जो, जो पैनल मेंबर है यानी जो कमेटी है, इसमें कुल मिला के 9 सदस्य होते हैं। फिलहाल के लिए इसमें 7 सदस्य हैं। अब इन 9 सदस्यों में से एक तो बैंक बोर्ड ब्यूरो का चेयरमैन है, फिलहाल भानु प्रताप जो बैंक बोर्ड ब्यूरो के अभी मौजूदा चेयरमैन है।
इसके अलावा दो सेक्रेटरी होते हैं, फिर एक आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर होते हैं और इसके अलावा पांच और एक्सपर्ट पैनल मेंबर्स होते हैं। उन एक्सपर्ट पैनल मेंबर्स में से कम से कम दो जो होते हैं वो प्राइवेट, प्राइवेट होते हैं और तीन जो होंगे वो सरकारी होंगे। इस तरीके से पांच और दो सात और दो और कुल मिला के नौ मेंबर्स की पूरी की पूरी ये कमेटी पैनल मेंबर्स की टीम होती है। मौजूदा टीम कौन सी है ये भी मैं आपके लिए लिख कर लाया था, तो मैं जरा आपको वो नाम बता देता हूं कि कौन-कौन से मेंबर्स हैं इसमें। इसमें सबसे पहले आते हैं भानु प्रताप शर्मा, जो कि ऑफ कोर्स मैंने बताया कि बैंक बोर्ड ब्यूरो के चेयरमैन है मौजूदा। इसके अलावा इसमें है संजय मल्होत्रा, देन है अली रजा रिजवी, इसके अलावा एम राजेश्वर राव, बड़ा जाना पहचाना नाम है ये एम राजेश्वर राव, ये डेप्यूटी गवर्नर है आरबीआई के। उसके बाद है वेदिका भंडारकर, पंज प्रदीप कुमार एंड प्रदीप पन्नालाल शाह। इस तरीके से सात मेंबर्स हैं। अब आप सोच रहे होंगे सर आपने तो नौ बताया, इसमें तो सात है। मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि पूरी सीट्स अभी भरी नहीं है। अब इनका काम जो है ये भारत सरकार को अलग-अलग प्रकार से बैंकों से रिलेटेड हर डेटा के लिए अपडेट देते हैं और जितने भी ऑफिसर्स हैं, बोर्ड ऑफ मेंबर्स हैं, उनके लिए रिकमेंडेशंस भी देते हैं, राइट। तो ये है बैंक बोर्ड ब्यूरो का ओवरऑल, अ, पूरा का पूरा एक little understanding. And of course exam में इससे रिलेटेड बहुत से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो ऑब्वियसली ये वीडियो आपके लिए बहुत काम का रहेगा। इसी उम्मीद से आपके लिए ये वीडियो मैंने बनाया था। आने वाले दिन में अगर आपको और भी ऐसे ही कुछ वीडियोस जिसमें आप कोई बातों को समझना चाहते हैं, रेकमेंड करना चाहेंगे, तो जरूर कमेंट थ्रेड में मुझे आप रेकमेंड कर सकते हैं। बाय द वे, एक और इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट ये करना था कि मैं बहुत जल्दी अपनी एक नई सीरीज शुरू करने जा रहा हूं जिसका नाम है बोधि सीरीज। जी हाँ, बोधि सीरीज। ये कोई वीडियो वाली सीरीज नहीं होगी, ये लाइव लेक्चर्स होंगे और बोधि सीरीज में किसी एक टॉपिक के ऊपर आपको एक घंटे का एक शानदार एक्सप्लेनेशन मिलेगा with proper notes. Bodhi series का सबसे पहला लेक्चर श्रीलंकन डेट क्राइसिस के ऊपर आने जा रहा है, तो बहुत जल्द आपको उसकी डेट और टाइमिंग कंफर्म की जाएगी। जरूर इस वीडियो को, आई मीन उस लेक्चर को आप कंप्लीटली देखिएगा और अपने नोट्स बनाइएगा। फिलहाल इस वीडियो को लेकर अगर आपके कोई सुझाव है, अगर आप कुछ रेकमेंड करना चाहते हैं तो जरूर हमें रेकमेंड करिएगा। मेरा नंबर आप जानते ही हैं, nine eight three four zero two nine three double six. इस नंबर पे आप अपने रिकमेंडेशंस दे सकते हैं। आप चाहें तो यूट्यूब कमेंट्स थ्रेड में भी अपने रिकमेंडेशन जरूर दे सकते हैं, सो दैट आगे आने वाले दिनों में आप किस तरह के वीडियो देखना चाहते हैं हमें ठीक से पता चलता रहे। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जल्द मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। See you once again in the next video. Till then take care, have a wonderful time. जय हिंद एंड जय महाराष्ट्र।